दोस्तो 1958 से 1962 तक चाइना में इदा 4 पैस नाम का अभियान चलाया गया था जिसका एम था देश से चुहे मक्ही मच्छर और गौराईया को पूरी तरह खतम करना दरसल चाइना बिमारी फैलाने वाले जीवों को खतम करना चाहता था मगर गौराईया का बेमारी से कुछ लिना देना नहीं था फिर इन्हें मारने का फर्मान चाइना ने क्यों जारी किया दरवसल चाईना का कहना था की एक गोराया साल भर में 4.5 किलो अनाज खा जाती है और इस हिसाब से देश के सारी गोराया लाख़ोटां अनाज हर साल खा जाती है और अगर गोराया को ही खतम कर दिया जाए तो यह सारा अनाज बच जाएगा जिससे देश की अर्थ विवस्ता बढ़ जाएगी जिसके बाद चाइना में दो साल की अंदर ही सारी गॉरईया को मार दिया गया चाइना का यह अभियान सफल रहा मगर चाइना इस बात को भोल गया था ये अनाज के साथ गौराईया फसलों को खराब करने वाले कीडों को भी खाती है और गौराईया के मारे जाने की वज़ा से देश में फसलों को खराब करने वाले टिडों की भरमार आ गई जिनका जुन सिर्फ कुछी देर में कई एकड़ खेतों को बरबाद कर देता था चाइना की की हुई ये गलती अब उसके लिए काल बन गई थी क्योंकि फसले बरबाद होने की वज़ा से चाइना में अनाज की भारी कमी हो गई और भयंकर भुकमरी का दोर शुरू हो गया जिसकी वज़े से चाइना में लगबग 4 करोडों लोग भी जान चली गई